अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूं आर्टी दोस्तों ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो अभी टैली.erp9 उप्योग कर रहे हैं यानि जिनके कम्पीटर में अभी टैली.erp9 इंस्टॉल्ड है और भविश्य में वो टैली प्राइम का उप्योग करना चाहते हैं आज के इस वीडियो में हम आपको टैली प्राइम में टैली.erp9 के existing license को reactivate करने के बारे में बताएंगे उसके लिए सबसे पहले आपको टैली प्राइम डाउनलोड और इंस्टॉल करना होगा टैली प्राइम को डाउनलोड और इंस्टॉल करना हम आपको पहले ही बता चुके हैं और इस वीडियो की लिंक भी हमने नीचे description में दी है आगे बढ़ने से पहले हम आपको टैली प्राइम के license के बारे में कुछ ज़रूरी जनकारी दे देते हैं पहली बात यदि आपके पास टैली.erp9 का licensed version है मतलब आपने टैली.erp9 का license खरीदा हुआ है और आपका टैली का जो subscription है वो valid है यानि टैली software services जिसे short में TSS भी कहते हैं वो आपने लिया हुआ है तो टैली प्राइम के लिए आपको कोई अतिरिक्त शुल्क नहीं देना होगा आप फ्री में टैली.erp9 से टैली प्राइम में अपग्रेट कर सकते हैं दूसरी बात यदि आपके पास टैली.erp9 का licensed version तो है पर आपने टैली का subscription renew नहीं करवाया है यानि टैली software services नहीं ली हुई है तो आपको उसका subscription charge देकर renew करवाना होगा तभी आप उस license को टैली प्राइम में यूज़ कर पाएंगे तीसरी बात यह कि यदि आपके पास licensed टैली नहीं है तो आपको टैली प्राइम खरीदना होगा और नया license कैसे activate करते हैं यह हम आपको इसके पहले वाली वीडियो में बता चुके हैं चौथी बात इन सब के अलावा यदि आप टैली प्राइम को सीखना चाहते हैं तो आप इसके educational version का उप्योग कर सकते हैं यह बिल्कुल निशुल्क यानि फ्री रहता है चली अब शुरू करते हैं आज का अध्याए हमारे पास टैली.erp9 सिल्वर लाइसेंस पहले से ही था और अभी हमने उसका टी एसस भी रिन्यू करवा लिया है आई अब देखते हैं कि टैली.erp9 के existing license को टैली प्राइम में कैसे रियक्टिवेट करते हैं जैसे ही हम टैली प्राइम स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले license की screen दिखाई देती है यहाँ पर आपको license से समबंदित चार options दिखाई देते हैं पहला है continue in educational mode यदि आप टैली प्राइम खरीदने से पहले इसे try करना चाहते हैं या फिर इस product का उप्योग कैसे करें ये सीखना चाहते हैं तो आप इसके educational version का निशुल्क यानि free उप्योग कर सकते हैं यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें कि इसमें टैली प्राइम की सारी सुविधाई तो मिलती हैं पर इसमें काम केवल तीन ही तारीखों में कर सकते हैं और वो है 1, 2 और 31 दूसरा option है use license from network इसकी साहता से आप टैली का multi user यानि की gold version जिसमें हम एक ही समय पर सर्वर की साहता से कई computer उप्योग कर सकते हैं उसके existing license को reactivate कर सकते हैं तीसरा option है reactivate existing license यदि आपके पास पहले से ही single user यानि silver license है तो उसे इस option की मदद से आप reactivate कर सकते हैं चौथा और आखरी option है activate new license यदि आपने टैली प्राइम का नया multi user यानि gold license या single user यानि silver license खरीदा है तो उसे activate new license की मदद से activate कर सकते हैं हम अपने टैली.erp9 के existing license को टैली प्राइम में reactivate करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर reactivate existing license पर माउस से क्लिक करें या फिर R key को प्रेस करें जैसे हम reactivate existing license को select करते हमारे सामने एक message आएगा जिसमें लिखा होगा you need administrator rights to perform this action यानि आपको इस action को करने के लिए administrator rights की जरूरत है और इसी के नीचे लिखा है do you want to restart teleprime with administrator rights यानि क्या आप administrators rights के साथ teleprime को restart करना चाहते हैं आप yes को mouse से select करें या फिर enter press करें ऐसा करते ही इस तरह का message दिखाई देगा जिसमें आपसे permission मांगी जा रही है yes पर click करें ऐसा करते ही tele restart होगा जैसे ही tele restart होगा हमारे सामने reactivate license की screen दिखाई देगी जिसमें की tele.net id और tele.net password पुछा जाएगा tele.net id के सामने आपको अपना tele में registered email id टाइप करना होगा और यदि आप यह भूल गए हो तो इसे आप अपने tele supplier से संपर करके ले सकते हैं email id टाइप करने के बाद यहाँ tele.net password टाइप करना होगा ध्यान रखें आपके email id और password दोनों ही सही होना चाहिए तभी आप license reactivate कर पाएंगे और यदि आप password भूल गए हैं तो reset password पर क्लिक करें ऐसा करते ही reset password की pop-up window आएगी जिसमें tele.net id में आपका registered email id दिखाई पड़ेगा और अगर ना दिखाई पड़े तो आप उसे type कर सकते हैं और उसके बाद आगे बढ़ने के लिए enter press करें ऐसा करते ही tele की ओर से आपके registered email id पर एक link भिशती जाएगी हम अपना email open करके देख रहे हैं यह देखे इसमें tele की ओर से एक email प्राप्त हुआ है हम इस mail पर क्लिक कर रहे हैं यहाँ पर एक link दिखाई पड़ रही है अब हम इस link पर क्लिक कर रहे हैं लिंक पर क्लिक करते ही reset my password वाली window open हो गई है जिसमें उपर हमारा tele.net id दिखाई दे रहा है और उसके नीचे new password वाला blank field दिखाई दे रहा है इसमें हम जो भी password बनाना चाहते हैं वो हमें type करना होगा ध्यान रखें, password कम से कम 5 characters का होना चाहिए password टाइप करने के बाद उसे confirm करने के लिए यहाँ पर दुबारा से type करेंगे और अब नए password को save करने के लिए change पर click कर देंगे click करते ही एक pop-up आया है जिसमें पूछा जा रहा है are you sure मतलब क्या आप निश्यत है आगे बढ़ने के लिए हम मूखे पर click कर रहे हैं ऐसा करते ही password reset हो गया है चलिए अब हम वापस टैली पर चलते हैं और यहाँ पर अपना नया password type कर देते हैं अब enter press करेंगे ऐसा करते ही इस license को surrender और reactivate करने के लिए message आ जाएगा yes के लिए enter press करें या mouse से yes पर click करें हम इसको reactivate करना चाहते हैं इसलिए yes पर click करेंगे ऐसा करते ही license सफलता पूर्वक reactivate हो गया है और इस तरह का message आ जाएगा आगे बढ़ने के लिए enter press करें enter press करते ही migrate company data screen दिखाई देगी जिसमें एक company को migrate करने के लिए पूछा जा रहा है अभी हम इस company को migrate नहीं करना चाहते हैं इसलिए escape की press कर रहे हैं साथ ही migration required भी लिखा हुआ है इन company को टेली प्राइम में चालू करने के लिए हम इन्हें migrate करना होगा किसी company को migrate कैसे करते हैं यह हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे आज के लिए वस इतना ही धन्यवाद हुआ है